हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल में तो आज हम सीखेंगे कि कैसे Microsoft Excel Worksheet में हम लोग Narrow Margin अप्लाई करते हैं तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले Page Layout में क्लिक करेंगे और इस Page Setup Group में दोस्तों First Option दिखेगा Margin इसमें क्लिक करेंगे दोस्तों और आप Last Option देख सकते हैं Margin दोस्तों आप Figure 6 साफ देख सकते हैं कि यह जो Margin है Left, Right, Top, Bottom यह Normal और Narrow में कितना Difference है साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Left में कितना Margin चुड़ा जाता है, Right में कितना चुड़ा जाता है As Compared to Normal और Wide Margin दोस्तों Apply करने के लिए आप बस इसमें Normal क्लिक करेंगे और यह Apply हो चुका है Check करने के लिए आप Ctrl प्लस P करके Print Preview ले सकते हैं देख सकते हैं आप कैसा इसका Margin है, कितना कम है उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे Like करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले Complete Basic to Advanced Excel Tutorial के लिए Description जरूर चेक करें और इसी तरह बहुत सारे Software Courses के लिए हमारे Website Mahagurus.com पे विजिट करें Thank you